दोस्तों नमस्कार जैस्री किष्णा जैस्री राधे दोस्तों आज हम जानेंगे तिलों के रहस्यों के बारे में बैसे तो बिश्र में कई करोड लोग होंगे जिनके सरीर पर तिल पाए जाते हूं पर सास्त्रों के अनुसार सरीर पर चार स्थान ऐसे हैं जहां पर तिल होने से व्यक्ति बहुत ही भागिसाली होता है दोस्तों अनेक प्रकार के सुख ऐसा व्यक्ति बहुत ही कम उम्र में पाता है अब हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से हैं वह चार स्थान जहां पर ये तिल पाए जाते हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि पुरुष और इस्त्रियों के लिए इन तिलों का फल अलग-अलग माना जाता है इसलिए ध्यान से सुनें पहला तिल बात करते हैं पहले तिल की तो तिल अगर नाक के अगर भाग पर होता है तो क्या फल होता है ऐसे पुरुस बहुत ही कम उम्र में परिवार से दूर परदेश में जाकर पढ़ाई करते हैं वर 27 वर्स की आयू में करोडों का ब्यापार करते हैं अत्वा करोडपतियों के साथ रहकर उनका ब्यापार देखते हैं इस्त्रियां ऐसे पुर्सों पर जल्द आकर्सित हो जाती हैं ऐसे पुर्सों का बेवहार बहुत ही स्रेष्ट माना जाता है अब इस्त्रियों की बात कर लेते हैं जिन इस्त्रियों के नाक के अग्र भाग पर तिल होता है वह इस्त्रियां बहुत ही भागिशाली होती हैं, पती की प्यारी होती हैं, इन महिलाओं को मेक अप व अच्छे रहन सैन में रहना जादा पसंद आता है, ऐसी महिलाएं कभी किसी को धोका नहीं देती हैं अब दूसरे तिल की बात करते हैं दोस्तों, ठोड़ी परतिल होना, जिन पुरुसों की ठोड़ी परतिल होता है, वह पुरुस पैसा कमाने के लिए अलग-अलग कारेशेत्रों में रुची रखते हैं, उन्हें पैसों से बहुत आयत लगाब हो जाता है पैसा कमाने में दिन रात एक कर देते हैं, और बहुत कम उम्र में जीवन से बहुत कुछ सीख ले करके सभी भौतिक सुख प्राप्त कर लेते हैं, और इन्हें बहुत ही सुन्दर पत्नी मिलती है और अगर इस्त्रियों के थोड़ी पर तिल होता है, तो ऐसी महलाएं कामबासना में आ सकती रखने वाली, इनका बिवह करोड़ पती घरानों में होता है, वा पती के लिए बहुत ही भागिशाली साबित होती है तीसरे तिल की बात कर लेते हैं दोस्तों, पीट पर तिल होना, ऐसे पुरुसों के कई महलाओं के साथ संबंद पाये जाते हैं, बहुत ही जिलदार होते हैं लेकिन ये पुरुस, इनकी आवाज में जादू होता है, कोई इनकी आवाज सुन लेता है, तो इनका दीवाना ब जीवन में बड़ी से बड़ी मुसीवत इनके सामने टिक नहीं सकती, इन्हें अकेला रहना जादा अच्छा लगता है, दोस्तों बात करते हैं चोथे तिल की, तो जिन पुरुसों के किसी भी गाल पर तिल होता है, वह समाज की भलाई करने की सोच रखने वाले होते हैं, व ससुराल में राज करने वाली ऐसी महलाएं होती हैं, और साथी साथ ये महलाएं बहुत ही भाबुक भी होती हैं, तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, अगर जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप अपने भविस्त को निसुलक जानना चाहते हैं, तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो करें, वहाँ पर हम लाइव आकर आपसे बात करते हैं, पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, दोस्तों धन्यवाद